नमस्कार दोस्तों दोस्तों haryana board के दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट को लेकर आज बड़ी अपडेट आई है। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि कल haryana board ने हरियाणा के दसवीं क्लास के बच्चों का रिजल्ट घोषित कर दिया था। तो दोस्तों जैसे ही रिजल्ट घोषित हुआ उसके बाद जो रिजल्ट है उसको लेकर विरोध के स्वर उठने लगे थे, क्योंकि दोस्तों इसका मुख्य कारण यह था कि लगभग जो है वो सत्तर हज़ार बच्चों को है वो पूरे के पूरे नंबर देकर है वो इस बार बोर्ड ने पास किया है, यानी पाँच सौ में से पाँच सौ नंबर है वो यहाँ पर इस बार जो है वो युवाओं को सरकार या बोर्ड के द्वारा दिए गए हैं। तो दोस्तों उसके बाद जो है वो कोर्ट केस हो चुका है, Hbse result पर कोर्ट केस हो चुका है, बारहवीं के रिजल्ट पर भी जो है वो रोक लग चुकी है। तो दोस्तों क्या है पूरी अपडेट, कब तक आपका बारहवीं का रिजल्ट आएगा, दसवीं का रिजल्ट क्या रद्द होगा, तो दोस्तों ये आप सभी के जो डाउट है इस वीडियो में आपके सभी डाउट को आपका क्लियर किया जाएगा। इसके अलावा जो रिजल्ट पर कोर्ट केस हो चुका है उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप haryana board या हरियाणा से जुड़ी किसी भी प्रकार की अपडेट की जानकारी समय समय पर पाना चाहते हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छे लगने पर वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो दसवीं के रिजल्ट को लेकर लगातार विरोध के स्वर उठ रहे हैं उसकी असली वजह है वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि haryana board के इक्यावन साल के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि दसवीं क्लास का रिजल्ट है वो सौ प्रतिशत रहा है। तो बिन पर्चे सब पास कर दिए गए हैं, कभी भी बहत्तर परसेंट से ऊपर है वो दसवीं क्लास का रिजल्ट नहीं रहा। और पिछले साल मान के चलें तो पैंतीस परसेंट बच्चे हैं वो फेल पिछली बार दसवीं क्लास में हुए थे। और यहाँ पर दोस्तों मार्कशीट पर भी ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं होगा कि आपने इस बार परीक्षा नहीं दी। तो सबसे बड़ा जो एजुकेशन सिस्टम है उस पर यह भी सबसे बड़ा असर पड़ा है कि जो मार्कशीट है उस पर भी कुछ इस प्रकार का नहीं लिखा हुआ होगा कि कोविड की वजह से इनको प्रमोशन मिला है। तो यहाँ पर दोस्तों जो राज्य का एजुकेशन सिस्टम है वो वो भी कभी इस ज़माने में नहीं कर पाया जो कोरोना ने इस बार कर दिखाया, क्योंकि ए, सरकार के जो एजुकेशन सिस्टम है वो कितना भी मजबूत कर लिया हो परंतु कभी सौ परसेंट ही रिजल्ट नहीं आया, बहत्तर परसेंट रिजल्ट ही जो है वो सरकारें निकाल पाई। परंतु इस बार कोरोना ने सबको है वो ऐसा कर दिखाया है कि सौ प्रतिशत रिजल्ट है इस बार लगभग जो जितने भी राज्य हैं वो इसी प्रकार अपना रिजल्ट है वो जारी करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों फॉर्मूले को लेकर जो बोर्ड अधिकारी आए हैं उन्होंने कमेटी तैयार की थी, उसके बाद ये रिजल्ट है वो तैयार किया गया है। ये पिछले चार सालों का आप रिजल्ट देख सकते हैं। और यहाँ पर इस बार जो है वो रिजल्ट की संख्या भी बढ़ेगी, क्योंकि आपने देखा होगा कि साढ़े तीन लाख के आसपास जो है वो हर साल बच्चे एग्जाम देते हैं दसवीं का, परंतु ढाई लाख बच्चे हैं वो बारहवीं का एग्जाम देते हैं। तो जो संख्या है वो ऑटोमेटिक जो है वो कम हो जाती है, क्योंकि दसवीं क्लास में जो है वो पैंतीस चालीस परसेंट बच्चे फेल हो जाते थे, जिसकी वजह से जो बारहवीं कक्षा है उसमें जो एकदम जो है वो अपने आप जो संख्या है वो बच्चों की घट जाती थी। तो इस बार जो है वो ग्यारहवीं में बच्चों की जो संख्या है वो बढ़ेगी, क्योंकि तीस परसेंट ज़्यादा दाखिले हैं वो इस बार होंगे। इसका मुख्य कारण यही है कि इस बार सभी बच्चे पास हो गए हैं, जिसकी वजह से अब जो है वो सभी ग्यारहवीं कक्षा में है वो अपना दाखिला ले सकेंगे। इसके अलावा हो सकता है कि ग्यारहवीं में जो आप स्ट्रीम चुनने जा रहे हैं उसके लिए आपका एग्जाम है वो लिया जाए, क्योंकि यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो आपको बारहवीं या ग्यारहवीं के लिए जो अपना आप स्ट्रीम चुनेंगे, यानी आर्ट्स से करेंगे, साइंस से करेंगे, नॉन मेडिकल से करेंगे, तो उसके लिए आपका हो सकता है कि असेसमेंट टेस्ट है वो भी आपका ले लिया जाए। तो यहाँ पर दोस्तों शिक्षकों को ये मेहरबानी है वो अब भारी पड़ सकती है, और इस भारी मेहरबानी का मतलब ये होगा कि जो बेरोजगार युवा है जिन्होंने पहले दसवीं बारहवीं की है उनके सामने भी ये प्रॉब्लम आके खड़ी हो गई है कि बहुत सारी भर्तियां आज के दिन भी ऐसी होती हैं जो दसवीं बेस पर जो मेरिट है उसके आधार पर की जाती है। तो जो सत्तर हज़ार बच्चे हरियाणा हरियाणा में जिनके सौ परसेंट नंबर आए हैं, तो वो सत्तर हज़ार बच्चे अगर लगना चाहें तो वो कभी भी उन भर्तियों में लग सकते हैं और किसी का नंबर वो कभी नहीं आने देंगे। तो युवाओं का विरोध का सवाल है वो इसलिए भी उठने शुरू हो गया है क्योंकि पहले ही बेरोजगारी ज़्यादा है और अब जो सरकारें और बोर्ड हैं वो ऐसा रिजल्ट निकाल रहे हैं कि जिन्होंने पिछले साल या पहले कभी दसवीं की थी उनके सामने ये जो बड़ा जो एक बेरोजगारी का जो एक बड़ा आलम है वो जल्द ही उनको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा ये भी आप देख सकते हैं कि पुराने जो प्राचार्य और शिक्षाविद हैं उन सभी ने ये कहा है कि आंतरिक मूल्यांकन के बिना जो आपका परिणाम जारी किया है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। इसके अलावा बिना ये दूसरा आप देख सकते हैं प्रीतम सिंह ने भी यहाँ पर यही बताया कि बिना परीक्षा लिए बच्चे की प्रतिभा है उसका कभी भी सही मूल्यांकन है वो नहीं हो सकता। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो आपका बारहवीं का रिजल्ट है और दसवीं का जो रिजल्ट है वो आपका सरकार के आदेशानुसार दसवीं का रिजल्ट आपका घोषित किया जा चुका है और जल्दी ही आपकी जो बारहवीं का परीक्षा का परिणाम है वो आपका घोषित कर दिया जाएगा। इसके अलावा 500 से ज़्यादा बच्चों का रिजल्ट है वो घोषित नहीं किया गया है, जिसकी वजह बताई जा रही है कि जो है वो बच्चों के प्रैक्टिकल के अंक है वो नहीं आ पाए और ना ही इंटरनल अंक है वो स्कूल के द्वारा भेजे गए। इसके अलावा दूसरी तरह की भी त्रुटियां हैं जिनकी वजह से 500 बच्चों का रिजल्ट है वो रोक दिया है। इसके अलावा ये आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पर बताया गया है कि कोरोना संक्रमण के चलते जो बारहवीं कक्षा का परिणाम है वो भी बोर्ड ने तैयार कर लिया है, परंतु Hbse पर जो कोर्ट में सुनवाई को लेकर अभी रिजल्ट रहे उस पर रोक लगा रखी है और जैसे ही वहां से अगर बच्चों के पक्ष में फैसला आ जाता है तो वहां पर रिजल्ट है वो बारहवीं क्लास का भी Haryana Board के द्वारा है वो घोषित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही कोर्ट से जो है वो मामला लंबित होता है या आपकी तरफ फैसला आता है तो उस समय आपका रिजल्ट है वो Haryana Board के द्वारा बारहवीं का भी दे दिया जाएगा। तो दोस्तों ये अपडेट आप सभी के साथ शेयर करनी थी। इसके अलावा आपको बताना चाहूँगा कि दसवीं क्लास के ओपन और प्राइवेट बच्चों का भी जो है वो बुधवार को जो है वो रिजल्ट आने की संभावना बताई जा रही है। तो दोस्तों बस यही अपडेट आप सभी के साथ शेयर करनी थी। अपडेट कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। आगे भी आपको आपके रिजल्ट या आपसे जुड़ी कोई भी बड़ी अपडेट होगी उसकी जानकारी आपको इसी प्रकार मिलती रहेगी। धन्यवाद।